हेलो दोस्तों, आज मैं आपको Turtle Vine dikha rahi hun. देखिए, मैं आपको अपने गार्डन की एक छोटी सी झलक भी दिखा रही हूँ और जिसमें मेरे वहाँ Turtle Vine लगी हुई है। ये मेरा इंडोर गार्डन है और इसमें मैंने लगाई है ये हैंगिंग में Turtle Vine. तो आज हम इस प्लांट के बारे में जानेंगे कि मैं अपने प्लांट की केयर कैसे करती हूँ, कौन सा इसको फर्टिलाइज़र देती हूँ जिससे मेरे प्लांट इतने ग्रीन और चमकीले होते हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं Turtle Vine के बारे में। मैं शांति जोशी Shyama gardening में आपका स्वागत करती हूँ। आज जो प्लांट मैं आपको दिखाने जा रही हूँ ये है Turtle Vine और Turtle Vine मेरे वहाँ काफ़ी अच्छी हो रही है और इसका जो growth period होता है वो February से शुरू हो जाता है। February में आप इस प्लांट को लगा सकते हैं। पूरी February से लेकर November तक ये काफ़ी इसकी ग्रोथ होती है। गर्मी और बरसात में इसकी काफ़ी ग्रोथ अच्छी होती है। ये बहुत तेज़ी से ग्रो करता है गर्मी में। इसका जो growth period होता है वो गर्मी होता है, परंतु ये गर्मी इसका growth period है, परंतु ये गर्मी भी इसको बिल्कुल भी पसंद नहीं है, धूप बिल्कुल भी पसंद नहीं है। देखिए कितनी अच्छी इसकी ग्रोथ हो रही है। आप इसे बड़े से बड़े पॉट में और छोटे से छोटे पॉट में इसे लगा सकते हैं। मैंने इसे छोटे से पॉट में भी लगाया हुआ है, उसकी हाइट भी काफ़ी चली गई है प्लांट की और देखिए कितनी लंबाई इसकी बढ़ गई है। ये देखिए मैंने इसे एक प्लास्टिक बोतल में लगाया हुआ है और बहुत ही ज़्यादा ये इसकी ग्रोथ हो रही है और ये देखिए कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है और पूरी बोतल मेरी ये वाइन से भर गई है। ये देखिए, और इसकी हाइट भी काफ़ी चली गई है। मैं भी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है और ये काफ़ी हाइट हो गई है। करीब इसकी चार फीट नीचे की ओर लटकती हुई इसकी लताएँ हैं और ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे रहा है। इसे आप छोटे से छोटे पॉट में भी लगाकर हैंग कर सकते हैं और बड़े पॉट में भी लगाकर हैंग कर सकते हैं। जब आप इस प्लांट को लगाएं तो इसे एक बार वेल्डन मिट्टी दें। बार बार इसको कंपोस्ट देने की आवश्यकता नहीं है। आप एक बार इसके लिए बढ़िया मिट्टी तैयार कर लें, जिसमें मैं बनाती हूँ चालीस परसेंट गार्डन सॉइल और तीस परसेंट इसमें कंपोस्ट और इसमें मैं मिलाती हूँ तीस परसेंट ये जो कोकोपीट होता है वो मिलाती हूँ। अगर कोकोपीट नहीं है तो धान की भूसी का इस्तेमाल मैं कर लेती हूँ, तो जिससे मिट्टी बहुत हल्की सी हो जाती है। और इसमें फंगिसाइड के रूप में मैं मिलाती हूँ नीम की खली। बस इस ढंग से मिट्टी तैयार कर ली एक बार। और इसे, क्योंकि ये फिर बार बार इसमें हम कंपोस्ट नहीं दे सकते हैं, क्यों ये पूरा जो गमला है ये पूरा ही इसने कवर कर लिया है। जब पूरा ढक जाता है ये और पूरे गमला भर जाता है तो ना इसकी गुड़ाई कर सकते हैं, ना इसमें हम दोबारा से इसको हटाकर खाद डाल सकते हैं। तो इसे जब भी हम देंगे इसको लिक्विड फर्टिलाइज़र देंगे। तो एक बार आप इसके लिए बढ़िया मिट्टी तैयार कर लें। लिक्विड फर्टिलाइज़र के रूप में अगर आप इसमें जो भी खाद दे रहे हैं, इसे गोबर की खाद है या पत्तियों से बनी खाद है या बर्मी कंपोस्ट है, जो भी आप इसे इसमें डाल रहे हैं उसको लिक्विड फॉर्म में बनाकर घोल कर छान कर आप इसको दीजिए तो ये काफ़ी अच्छी ग्रोथ होती है इसकी। देखिए करीब सात फीट की हाइट इसकी हो गई है और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत ये दिखाई दे रहा है। और ये मेरा पिछले साल का पौधा है, जबकि ये February से लेकर November तक काफ़ी अच्छी ग्रोथ होती है। दिसंबर और जनवरी जैसे ठंड शुरू होती है तो थोड़ा सा ये हल्का हो जाता है और कुछ पत्तियाँ इसकी सूखने भी लगती हैं, पीली भी हो जाती हैं, परंतु इसको आप बिल्कुल ना छेड़ें और इस ना ही इसको कोई फर्टिलाइज़र दें, बस थोड़ा सा पानी इसको देते रहें। तो फिर February आने आ, आने पर ये अपनी ग्रोथ फिर से ले लेता है, शुरू कर देता है और फिर से हरा भरा होने लगता है। उस समय आप इसको cutting भी लगा सकते हैं। ये बहुत ही easy to grow plant है। इसकी एक इंच में ही इसे रूट निकली होती है, छोटी छोटी सी इसकी पत्तियाँ होती हैं और एक एक इंच में इसकी रूट निकली होती है। तो आप वहीं से कट करके इसे आसानी से लगा सकते हैं। अगर ये गलती से नीचे गिर भी गई इसकी टहनी और मिट्टी के संपर्क में आने से ये तुरंत ही जड़ पकड़ लेती है और बहुत ही तेज़ी से फैलने लगती है। बहुत ही आसानी से ये लग जाती है, इसमें ज़्यादा कोई भी मेहनत की आवश्यकता नहीं है और ये लो मेंटेनेंस प्लांट है, ज़्यादा इसमें केयर की आवश्यकता नहीं है। एक बार आपने इसे वेल्डन मिट्टी दे दी और फिर बार बार इसको मिट्टी देने की भी और खाद देने की भी ज़रूरत नहीं है। जहाँ तक दोस्तों सनलाइट की बात करें, ये गर्मी के में growth period इसका ज़रूर है, परंतु इसे गर्मी बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अगर आप इसे धूप में रख देंगे तो ये ख़राब हो जाएगा, झुलस जाएगा, इसकी पत्तियाँ येलो हो जाएगी। ये सैकुलेंट प्लांट है, इसकी पत्तियों में ही पानी स्टोर होता है, मोटी इसकी पत्तियाँ होती हैं और वो उसमें पानी स्टोर होता है, छोटी छोटी सी पत्तियाँ इसकी होती हैं। तो इसे जब भी आप लगाएं ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर इसे पूरी ब्राइट रोशनी पूरी मिले, फुल रोशनी में ये प्लांट रहे और छनकर इसको हल्की सी धूप मिलते रहे तो ये बहुत अच्छी ग्रोथ करता है। देखिए मेरे वहाँ धूप भी काफ़ी रहती है इसमें और डायरेक्ट सनलाइट नहीं होती है, छनकर धूप आती है, नेट लगी है उसके नीचे हैंग किया गया है और इसमें हल्की सी धूप भी इसको मिलती है और रोशनी फुल मिलती है, तो ये बहुत अच्छी ग्रोथ कर रहा है। अगर इसे आप डायरेक्ट सनलाइट में लगा देंगे तो ये पौधा ख़राब हो जाएगा और इतनी अच्छी ग्रोथ इसकी नहीं होगी और पौधा भी देखने में अच्छा नहीं होगा क्योंकि इसकी जो लीव है वो येलो हो जाएंगी। और इसे अगर आप बिल्कुल सेमी सेट में रख देंगे जहाँ बिल्कुल रोशनी नहीं है और धूप भी नहीं आती है तो ये प्लांट की ग्रोथ फिर भी अच्छी नहीं होगी और इसे टाइम टाइम पर आपको हटाकर इसे सनलाइट दिखानी होगी। तो इससे ये कभी-कभी टूट जा बार बार निकालने से हैंग किए हुए प्लांट और बहुत नाजुक से हैं ये और टूट जाती हैं इसकी टहनियाँ। तो एक बार आप इसे अच्छी जगह पर सेट कर दें, जो जो ये प्लांट चाहता है उस जगह पर आप इसको लगाएँगे तो ये बहुत अच्छी ग्रोथ करता है। ये कुछ प्लांट मैंने बाद में लगाए थे जिनकी हाइट अभी कम है और परंतु ये भी बहुत तेज़ी से बढ़ने वाला प्लांट है। गर्मी और बरसात में इसकी जो ये लताएँ हैं बहुत तेज़ी से, क्रीपर बहुत तेज़ी से बढ़ती है और जैसे ही दिसंबर और जनवरी सर्दियाँ आती हैं तो ये थोड़ा सा स्लो हो जाता है और अपनी सुप्तावस्था में चला जाता है। तो उस समय आप इसको बिल्कुल भी डिस्टर्ब ना करें। जहाँ तक पानी की बात है, ये सैकुलेंट प्लांट है तो इसे पानी की आवश्यकता तो है, परंतु ओवर वाटरिंग बिल्कुल ना करें। देखें कि जब ये पानी इसमें बिल्कुल ही सूख गया है, ऊपर पानी नहीं है, ड्राई हो गई मिट्टी, तब आप पानी दें। और बीच-बीच में आप कभी स्प्रे के माध्यम से जो इसकी लटकती हुई लताएँ हैं इसमें स्प्रे के माध्यम से पानी दें तो आपका प्लांट हमेशा हरा भरा बनेगा, इसकी जड़ों को भी पानी मिलता रहेगा, तो ये बहुत अच्छी ग्रोथ करता है। देखिए मैंने इसे ग्रीन नेट में लगाया हुआ है। यहाँ मेरे सारे इंडोर प्लांट रहते हैं और बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे रहा है ये प्लांट। कई दोस्तों ने कमेंट करके बोला था कि आप कि ये नर्सरी है, नर्सरी नहीं है दोस्तों, ये मेरा घर है और मेरे पास काफ़ी प्लांट हैं, मुझे पौधों का काफ़ी शौक़ है और एक प्रकार का बिल्कुल ही पागलपन है और ये बहुत ही पसंद है मुझे पौधे। और देखिए मेरी Turtle Vine बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे रही है। इस ढंग से आप इसे लगा सकते हैं। February में आप इसे लगाइए, पूरी गर्मी भर ये प्लांट आपके गार्डन में बना रहेगा, हमेशा बना रहने वाला एक खूबसूरत प्लांट है ये। Thank you दोस्तों।